राजगढ़ जिले के खिलचीपुर थाने में सनकी आशिक से परेशान दुल्हन न्याय और सुरक्षा की गुहार लगाने अपने परिजनों के साथ पुलिस थाने पहुंची।
खिलचीपुर थाने में दुल्हन के लिबास में अपनी सुरक्षा की गुहार लगाने पहुंची दुल्हन संतोष धामंदा गांव में रहती है। संतोष की शादी तीन दिन बाद यानी कि इसी माह के 18 मई को दिलावरा गांव के सीताराम के साथ होने वाली है, लेकिन संतोष ने खिलचीपुर थाने में एक आवेदन देकर अपनी सुरक्षा व सनकी आशिक राजू तंवर पर कार्रवाई को लेकर मामला दर्ज करवाया है। बताया जा रहा है कि पूर्व में संतोष की शादी की बात उसके मामा ने आरोपी राजू तंवर से चलाई थी, परंतु संतोष और परिजनों को लड़का समझ नहीं आया और उन्होंने संतोष की शादी कहीं और तय कर दी, जिसको लेकर वो संतोष के गांव में करीब 10 दिनों से आग लगा रहा है। संतोष व उसके परिजनों ने कई बार आरोपी राजू व उसके परिजनों पर कार्रवाई करने को लेकर थाने में आवेदन भी दिए हैं, लेकिन खिलचीपुर पुलिस की लापरवाही के चलते पुलिस ने आरोपी पर कोई लगाम नहीं कसी और ना ही उसको पकड़ा। संतोष व उसके परिजनों ने कई बार आरोपी राजू व उसके परिजनों पर कार्रवाई करने को लेकर थाने में आवेदन भी दिए हैं, लेकिन खिलचीपुर पुलिस की लापरवाही के चलते पुलिस ने आरोपी पर कोई लगाम नहीं कसी और ना ही उसको पकड़ा है। देर रात को भी सनकी आशिक व उसके परिजनों ने संतोष के गांव में आग लगा दी, जिसमें एक लाख रुपए से अधिक का नुकसान हुआ है। और आग लगाने के बाद आरोपी ने एक पत्र भी भेजा, जिसमें लिखा है कि मैं संतोष से ज़बरदस्ती शादी करूंगा, उसके लिए चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े। अभी तो घास पिंडवाड़े ही जलाए हैं, लड़की को ज़बरदस्ती उठा ले जाऊंगा और जिस लड़के के साथ शादी हो रही है उसका मर्डर कर दूंगा। पत्र से मिली धमकी से दुल्हन संतोष बाई व उसके परिजन सुरक्षा की गुहार को लेकर दुल्हन बनी संतोष बाई खिलचीपुर थाने पहुंची हैं और आरोपी के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने आरोपी पर मामला तो दर्ज कर लिया है, परंतु आरोपी की गिरफ्तारी न होने से संतोष के परिजन दहशत में हैं, जबकि दो दिन बाद ही संतोष की शादी है। राजगढ़ से ओम प्रकाश गुप्ता की रिपोर्ट।
परसों शादी है जी परसों नहीं कोई भी दे रही हमारे
किन की शादी है परसों? अच्छा तो थाने में कैसे आई हो?
थाना में रिपोर्ट डालने।
रिपोर्ट लिखाने।
हाँ।
क्या हुआ?
सर रोज आग जला दियो और तुम्हारे भाई एक नहीं मारने की धमकी दे रही हो तो तुझे शादी नहीं कर राजू
कौन? कौन है ये?
झंडा पट्टी।
झंडा पट्टी गांव का है।
हाँ।
क्यों दे रहा धमकी?
कह रिया कि तुम्हें ऐसे मुझ शादी करूँ वो से शादी कर दी तेरा भाई मार दूँ।
अच्छा, कितने दिन से नुकसान कर रहा है? कब से आ रही हो?
बीस दिन हो गया सर नुकसान करता।
तेरा पति को मार दूंगा। तो थाने में कब से आ रही हो तुम?
मैं बीस दिन हो गया थाना सात दिन हो गया आज से।